हेलो दोस्तों, नमस्कार, आप सभी का स्वागत है DrKtv पर। मैं हूं आपका दोस्त डॉक्टर कन्हैया, बीकानेर, राजस्थान से। दोस्तों, अक्सर लोग ये शिकायत करते हैं कि उनकी जो सेक्सुअल डिजायर है, सेक्स करने की जो इच्छा है, उसमें कमी होने लग गई है, जिसके कारण उनके जो पार्टनर्स हैं उनके बीच में कॉन्फ्लिक्ट क्रिएट हो रहा है और वो एक बहुत ही मजेदार, आनंददायी सेक्सुअल रिलेशनशिप का आनंद नहीं ले पा रहे, अपने जीवन को बहुत ही पूर्णता के साथ नहीं जी पा रहे। तो दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से मैं आप सभी को यह बताने वाला हूं कि पांच ऐसे मुख्य कारण कौन से हैं जिसके कारण सेक्सुअल डिजायर के अंदर कमी आती है और उनका ट्रीटमेंट हमें किस तरह से करना है। अच्छा, हम उन कारणों पर पहुंचे उससे पहले मैं आपको यह बताने वाला हूं कि हमारा जो सेक्सुअल साइकिल है वो क्या होता है, वो किस तरह से चलता है। दोस्तों, हम सभी के अंदर, चाहे वो मेल हो चाहे वो फीमेल हो, दोनों के अंदर, चाहे वो नर या मादा हो, उन दोनों के अंदर सेक्सुअल डिजायर होती है। सेक्सुअल डिजायर का मतलब क्या है? हम सभी के अंदर सेक्स करने की इच्छा होती है। जैसे हमें खाना खाने की इच्छा होती है, पानी पीने की इच्छा होती है, जैसे हमें कपड़े पहनने की इच्छा होती है, जैसे हमें अपने आप को जिंदा रखने की इच्छा होती है, अपने आप को स्वस्थ रखने की इच्छा होती है, उसी तरह से हम सभी के अंदर सेक्स करने की इच्छा होती है, सेक्सुअल डिजायर होती है। ये जो सेक्सुअल डिजायर है, इस सेक्सुअल डिजायर के अकॉर्डिंग हम सभी के अंदर सेक्सुअल एक्साइटेशन क्रिएट होता है। एक्साइटेशन का मतलब उत्तेजना क्रिएट होती है। जब भी फेवरेबल एनवायरनमेंट क्रिएट होता है, मतलब जहां पर इजीली सेक्सुअल रिलेशंस बनाए जा सकते हैं, एक सूदिंग एनवायरनमेंट क्रिएट होता है, शांतिपूर्ण एनवायरनमेंट क्रिएट होता है, तो हम सभी के अंदर क्या आता है? सेक्सुअल एक्साइटमेंट क्रिएट होता है। इस एक्साइटमेंट के अकॉर्डिंग जो ये उत्तेजना होती है, उस उत्तेजना के अकॉर्डिंग जो मेल और फीमेल है, उनके जो सेक्सुअल ऑर्गन्स हैं, उनके जो जेनाइटल ऑर्गन्स हैं, उनके अंदर लुब्रिकेशन रिलीज होते हैं। ये लुब्रिकेशन क्यों रिलीज होते हैं? ताकि जो सेक्सुअल रिलेशंस है, जो मेल का फीमेल के अंदर जो पेनिट्रेशन हो रहा है, पेनिस जो फीमेल की वेजाइना में एंटर होता है, ये एक्सपीरियंस बहुत ही सूदिंग हो सके, बहुत ही अच्छा वाला एक्सपीरियंस हो सके, पेनफुल एक्सपीरियंस ना हो। इसके लिए क्या रिलीज होते हैं? लुब्रिकेशन रिलीज होते हैं। और जब ये लुब्रिकेशन रिलीज होते हैं तो दोनों मेल और फीमेल एराउजल पर पहुंचते हैं और उस एराउजल के बाद क्या होता है? ऑर्गेज्म होता है। उस एराउजल के बाद में क्या होता है? ऑर्गेज्म होता है, स्खलन होता है, डिस्चार्ज होता है। तो ये टोटल क्या है? कंप्लीट सेक्सुअल साइकिल है। और जब ऑर्गेज्म होता है तो जो सेक्सुअल एक्सपीरियंस से रिलेटेड जो आनंद है वो महसूस होता है, जो सेटिस्फैक्शन है, सेटिस्फैक्ट्री जो सेक्सुअल रिलेशन है वो महसूस होता है, सेक्स का जो आनंद महसूस होता है, इसी को पूरा क्या बोलते हैं अपन? सेक्सुअल साइकिल बोलते हैं। ये सेक्सुअल साइकिल मेल और फीमेल दोनों के अंदर होता है और इस सेक्सुअल साइकिल के अंदर जो सेक्सुअल डिजायर है वो सबसे ज्यादा जरूरी चीज है। दो पार्टनर के बीच में सेक्सुअल रिलेशंस बहुत अच्छे हों, उसके लिए सेक्सुअल डिजायर का अच्छा होना बहुत ज्यादा जरूरी है। अब ये सेक्सुअल डिजायर को अफेक्ट करने वाले फैक्टर्स कौन-कौन से, उसके बारे में आपको बताने वाला हूं। सबसे पहले तो दोस्तों, जो लोग नशा करते हैं, चाहे वो अल्कोहल का नशा करते हो, चाहे वो स्मोकिंग करते हो या कुछ भांग या गांजा वगैरह यूज करते हो या टोबैको यूज करते हो, उनके अंदर ये जो सेक्सुअल डिजायर वाला मामला है ये कम हो जाता है, उनके अंदर ये प्रॉब्लम्स क्रिएट होती है। जो भी हम ड्रग्स यूज करते हैं, नशे यूज करते हैं, ये हमारा जो लिम्बिक सिस्टम वाला पार्ट है जहां पर ये सेक्सुअल इमोशंस क्रिएट होते हैं उसको सप्रेस करते हैं, जिसकी वजह से हमारी जो सेक्सुअल डिजायर है वो कम हो जाती है। तो सर हम तो अल्कोहल भी यूज नहीं करते, तंबाकू भी यूज नहीं करते, मैं तो किसी भी प्रकार का नशा नहीं करता, फिर मेरे अंदर सेक्सुअल डिजायर कम क्यों है? तो हम चलते हैं दूसरे फैक्टर की तरफ। दोस्तों कुछ लोगों के अंदर जो क्रॉनिक बीमारियां होती है, जैसे डायबिटीज है, अगर उसके अंदर शुगर अनकंट्रोल्ड हो गया है उसकी वजह से भी सेक्सुअल डिजायर गड़बड़ हो जाती है। कई लोगों के अंदर जैसे जो हाइपरटेंशन की प्रॉब्लम है उसकी वजह से भी सेक्सुअल डिजायर है वो गड़बड़ हो जाती है। तो सर हमारे अंदर तो शुगर का लेवल भी ठीक है, बीपी का लेवल भी ठीक है, और अगर ये ठीक नहीं है तो इसके लिए जो एंटी डायबिटिक ट्रीटमेंट जो है वो हमें लेना होता है, या एंटी हाइपरटेंसिव ट्रीटमेंट है उसके अकॉर्डिंग हमें हमारे बीपी को मेंटेन रख रखा है। सर हमें तो ये प्रॉब्लम नहीं है, तो फिर क्या कारण हो सकता है? दोस्तों हमारे अंदर जो हार्मोन्स है वो इस पूरे चक्र को रेगुलेट करते हैं, हार्मोन्स इस पूरे सेक्सुअल साइकिल को कंट्रोल करते हैं। उन हार्मोन्स की एबनॉर्मल अमाउंट की वजह से भी ये सेक्सुअल साइकिल डिस्टर्ब हो सकता है, सेक्स की डिजायर है वो कम हो जाती है। जैसे थायराइड की प्रॉब्लम है तो उसकी वजह से भी हो सकता है, तो उसका हमें ट्रीटमेंट लेना होता है। या फिर जो हमारे अंदर जो टेस्टोस्टेरोन का हार्मोन है उसकी गड़बड़ की वजह से हो सकता है, प्रोलेक्टिन की वजह से हो सकता है, जो L H F S H hormone है उनकी वजह से भी ये मामला गड़बड़ हो सकता है। तो हार्मोनल इंबैलेंसिंग है तो उस इंबैलेंसिंग को भी क्या किया जाना चाहिए, बैलेंस करना चाहिए, ताकि सेक्सुअल डिजायर क्या हो, प्रॉपर हो। इसके अलावा कारण क्या हो सकते हैं, कई सारे सेक्सुअल डिसफंक्शंस होते हैं, जैसे प्रीमेच्योर इजैकुलेशन है, जल्दी स्खलन की जो शीघ्र पतन की समस्या है उसके कारण भी सेक्स की डिजायर कम हो सकती है। जब दिमाग में ये रहता है कि अरे सेक्स करूंगा तो जल्दी डिस्चार्ज हो जाएगा, तो उससे बेहतर है सेक्स ना ही किया जाए, तो इनडायरेक्टली जो सेक्स की डिजायर है वो उनकी क्या होने लग जाती है, सप्रेस होने लग जाती है। जैसे Erectile dysfunction की प्रॉब्लम है उसके अंदर भी हो जाता है, जैसे नाइटफॉल जो कई लोगों को होता है उसको भी वो रॉन्ग वे में ले लेते हैं, परसीव कर लेते हैं, उसके कारण भी ये प्रॉब्लम्स क्रिएट हो जाते हैं। कई लोगों के अंदर सेक्सुअल परफॉर्मेंस से रिलेटेड प्रॉब्लम होती है, उसके कारण भी ये चीजें क्रिएट हो जाती है, उनकी सेक्सुअल डिजायर है वो कम हो जाती है। इसके अलावा जो मुख्य कारण है, जो इसका सबसे बड़ा जो मेजर कॉज है, वो है हमारी जो साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स। कई सारे लोगों के साथ में जो साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स क्रिएट होती है, जैसे डिप्रेशन है, एंजाइटी है, पैनिक है, उसके कारण भी जो सेक्सुअल डिजायर है वो कम हो जाती है। ये जो एंजाइटी है, पैनिक है, इनसे रिलेटेड जो इमोशंस क्रिएट होते हैं वो भी हमारे लिम्बिक सिस्टम में क्रिएट होते हैं, और सेक्स का इमोशन है वो भी हमारे लिम्बिक सिस्टम में क्रिएट होता है। तो एंजाइटी का इमोशन ज्यादा हो जाता है, जिसके कारण सेक्स का इमोशन है वो दब जाता है, जिसके कारण सेक्स की इच्छा क्या हो जाती है, कम हो जाती है। तो जो हमारे दिमाग में ऑटोमेटिक नेगेटिव थॉट्स चलते रहते हैं अलग-अलग सिचुएशंस को लेके, अलग-अलग चीजों को लेके, उनके कारण भी जो हमारी सेक्सुअल डिजायर है वो कम हो जाती है। तो उसका ट्रीटमेंट किस तरह से किया जाए? जो हमारे दिमाग में जो नेगेटिव थॉट्स आते हैं वो इसलिए आ रहे हैं क्योंकि हमारे दिमाग में नेगेटिव न्यूरोनल पैटर्न्स बने हुए हैं। ये जो नेगेटिव न्यूरोनल पैटर्न्स है, जब तक ये करेक्ट नहीं होते तब तक हमारा जो एंजाइटी डिप्रेशन ठीक नहीं होता, वो ठीक नहीं होता, तो हमारा जो सेक्सुअल इंटरेस्ट है वो हमारा नॉर्मल नहीं हो पाता। तो उसको ठीक किस तरह से किया जाए, उसके लिए एक थेरेपी की जरूरत पड़ती है जिसको CBT बोलते हैं, कॉग्निटिव बिहेवियरल थेरेपी। अगर हम प्रॉपरली CBT की प्रैक्टिस करें तो एंजाइटी, डिप्रेशन, पैनिक, ये जो साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स है इनको हम पूरी तरह से ठीक कर सकते हैं। दोस्तों, हम लोगों ने CBT का जो एक कोर्स लॉन्च किया हुआ है जिसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, जिसमें A to Z about CBT दिया हुआ है। और साथ ही दोस्तों हम लोग एक लाइव वर्कशॉप कर रहे हैं जिसके अंदर जो सेक्सुअल प्रॉब्लम्स है, जैसे प्रीमेच्योर इजेकुलेशन की प्रॉब्लम है, Erectile dysfunction की प्रॉब्लम है, सेक्सुअल जो थॉट्स चलते रहते हैं उसकी प्रॉब्लम है, या बहुत सारे लोगों को जो सेक्सुअल परफॉर्मेंस की प्रॉब्लम हो रही है, या फिर जो Sex Desire है वो कम हो गई है तो उसको किस तरह से बढ़ाया जाए, इनसे रिलेटेड एक SEX Therapy का कोर्स है, वो भी हम उसके ऊपर पूरी वर्कशॉप ले रहे हैं। तो आप चाहे तो स्क्रीन पे दिए हुए नंबर पर कॉल करके उस कोर्स के अंदर पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। जो मैंने आपको मुख्य मुख्य कारण बताए, इसके अलावा भी कई सारे सिंपल कारण होते हैं, लेकिन ये मेजर कॉज है। अगर इनमें से कोई सा भी कॉज है तो उसको प्रॉपरली करेक्ट किया जाए तो हम हमारी जो सेक्सुअल डिजायर है उसको ठीक कर सकते हैं और एक सेक्सुअल हेल्दी सेक्सुअल रिलेशन का हम क्या कर सकते हैं, आनंद ले सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताइएगा। और अब तक यदि आपने मेरे यूट्यूब चैनल DrKtv को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज उसे सब्सक्राइब करें ताकि मेरे नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।